What is the ratio of equivalent resistance between A C and A D तो मैं पहले AC की बात करूँगा फोर AC ठीक है? फोर AC ठीक है? AC ब्रांच की बात करेंगे ए से सी तो मुझे पता है ये ओपन टर्मिनल है, यहाँ करंट नहीं जाएगा तो करंट का डायरेक्शन कैसे रहेगा? इस तरह से जाएगा, यहाँ जाएगा, एक डायरेक्शन यहाँ जाएगा और यहाँ आके वापस से मिल जाएगा। मतलब करंट यहाँ से गया, इधर गया, इधर आया इधर आया, यहाँ आया और यहाँ आके इससे मिल गया, ठीक है? तो हमें पता है इस ब्रांच में करंट नहीं जाने वाला AD को तो मैं इसको कंसीडर नहीं करूँगा। अब अपना डायग्राम कैसे बन गया? इक्विवेलेंट डायग्राम बन गया AC के केस में AC के केस में बन गया एक डायग्राम ऐसे। ये आपका आ गया ए ये हो गया सी और एक रेजिस्टेंस इधर है, एक रेजिस्टेंस इधर है, एक रेजिस्टेंस इधर है। R R R R R and R these all are in series तो ये हो जाएगा थ्री आर फिर बन जाएगा ये इस तरह से, ये आ जाएगा आपका ए सी ये आ जाएगा three R this is R R R ये कैसा है? पैरेलल है। पैरेलल तो हो जाएगा, क्या हो जाएगा? वापिस से सॉल्व करेंगे तो इसको ए पॉइंट से ये हो जाएगा आपका आर ये हो जाएगा इनका पैरेलल कॉम्बिनेशन और ये हो जाएगा आपका सी तो ये हो जाएगा आर ये हो जाएगा आर और ये हो जाएगा थ्री आर बाई आर मतलब ये हो जाएगा three R into R upon three R plus R तो ये हो जाएगा आपका three R by four three R by four ठीक है? ये मैंने यहाँ से निकाल लिया, ठीक है? अब आगे और सॉल्व करेंगे तो ये कैसा हो गया? सीरीज़ में हो गया। सीरीज़ में हो गया तो कितना हो जाएगा? R plus three R by four plus R तो कितना हो जाएगा R equivalent R A C कितना आ जाएगा? आर ए सी मेरे पास आएगा चार चार आठ नौ दस ग्यारह आर बाय फोर ये तो मेरे पास आ गया आर ए सी ठीक है? अब मुझसे पूछा R A D R A D तो आर AD कैसे करेंगे? तो ए से डी तो मुझे पता है अगर AD के केस में सी में करंट नहीं जाएगा, करंट फ्लो करेगा इस तरह से इधर और एक ब्रांच में जाएगा इस तरह से इधर, दोनों जाके मिल जाएगा, ठीक है? कोई दिक्कत यहाँ तक? चलो, अब हम देख लेते हैं सी में नहीं जा रहा है, बी में नहीं जा रहा है, डी में हमें जाना है, इस केस में डी में करंट जाएगा। तो ये देखते हैं करंट ऐसे गया तो ये इसमें से इस ब्रांच में गया तो ये दोनों कैसे होंगे? सीरीज़ में, और ये दोनों कैसे हो जाएँगे? सेम करंट फ्लो करेगा, देखो यहाँ से जो करंट जाएगा वो और यहाँ जो करंट जाएगा तो ये दोनों कैसे हो जाएँगे? सीरीज़ में हो जाएँगे। तो मैं इसको क्या कर देता हूँ, आपका ये हो जाएगा आपका सीरीज़ में और ये हो जाएगा आपका सीरीज़ में, तो इसका रेजिस्टेंस हो जाएगा टू आर. डायग्राम यहाँ बना देता हूँ, ये ए का है और ये इस तरह से हो जाएगा, ये वाला ये वाला हो जाएगा इस तरह से, और दोनों मिलके फिर वापस से क्या हो जाएँगे, डी में चले जाएँगे। ये डी पॉइंट है, ये ए, ये आपका R two R two R, दोनों कैसे हैं? पैरेलल। तो पैरेलल है तो आप कैसा कैसे बन गया?
आर आर आर, ये हो गया डी। अच्छा ये कैसे हुआ? ये ऐसे हुआ two R into two R upon four R, तो two two four R R बचा आर, ठीक है, ये यहाँ से आया, ठीक है। अब इसका कितना हो जाएगा ए से डी का, इसका हो जाएगा आपका थ्री आर, ये हो जाएगा रेजिस्टेंस ऑफ AD. अब हमसे इसका रेशो पूछा है, रेशो निकाल लेते हैं। रेशो कितना लिखा है AC का, तो R A C by R A D, ratio कितना हो जाएगा eleven R by four divided by three R. आगे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा इलेवन बाय ट्वेल्व, क्योंकि आर से आर कट जाएगा। Option number D will be the correct answer of this question.